सो हे गाइस दिस इस काफी उन वाचिंग टेकनिकल काफी यूटूब चैनल बसली गाइच आज की स्वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं डेबिट कार्ड नो कोस्ट एमाई के बारे में देखिए अब तक मैंने बहुत सारा आपको वीडियो दिये हैं डेबिट कार्ड नो को कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज यहां पर देने का ज़रूत नहीं पड़ेगा तो सारा लाइब होगा आपके सामने और यह भी आपको बताएं कि एक साथ पैसा कटता है या कैसे कटता है और किस तरीके से हमारा जो है पूरा एमाई का सरकल और सब कुछ चलेगा पूरा इस व वगर लगते हैं तब ही जा करके यह ओफर आपको देखने को मिलता है तो चले मैं आपको सबसे पहले स्टेप बताता हूं कि क्या क्या प्रोसेस पहले आपको देखना पड़ेगा तब जाके आप प्रोडेट को पर्चेस करोगे तो आपको नोकोस्ट यहां पर पूरा जो और्फ के आपका कार्ड नहींट हो जएका सभसेपहला सबसेफली वी इस टेप आपको करना है उसके पास दूसरा काम करना है कि आपको σब्यक्राइए कि क्या जो आपने debit card को add क्या है उस पे जो है bank आपको no cost EMI देती है या नहीं देती है तो इसके हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर no cost EMI वाले page पर जाएंगे more में हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पर EMI वाला option होता इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा debit card EMI का option एक चीज़ यहाँ पर पूरा क्लियरली हाइलेट कर दिया गया है मातर पांच बैंक ही ऐसे है जिस पर जो है debit card EMI Amazon सपोर्ट करवाती है सबसे पहला bank के SDFC अगर SDFC का debit card होगा तो आपको EMI मिल जाएगा ICICI bank होगा kotak bank होगा access bank होगा यह SBI होगा तो आपको जो है debit card पर EMI मिलेगा की नहीं मिलेगा तो यह चीज़ आप सबसे पहले confirm कर लेना कि SMS में आपको eligibility लिख के आ रहा है तभी जागर कि आपको EMI मिलेगा चलिए आप यहाँ पर लाइप प्रोसेस करते हैं कैसे हमें यहाँ पर सारा कुछ पर्चेस करना है सारा आपको यहाँ पर द लिख के option मिल जाएगा up to 826 रुपिया जो है आपको no cost TMI में यहाँ पर वेब करके यहाँ पर दिया जागा जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ debit card के option में हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर किलियरली option आ जाता है HDFC का और HDFC का यहाँ पर सरकल यहां पर दे दिया जाता है जिसमें बताया गया है कि आप नो कोस्ट यहां पर 6 महिना कलेंगे तो आपको यहां पर इंट्रेस्ट पड़ेगा वह 16% का पड़ेगा जो की 586 रुपीज का होता है लेकिन नो कोस्ट यहां आपको Amazon दिर यह से लिए 586 रुपिया को यह जो है 826 रुपिया का इंट्रेस्ट बनेगा 16% के इसाब से लेकिन 826 रुपिया आपको Amazon डिस्कॉंट करके एक्च्वल जो अमांट है वही प्राइस आपको पेट करना पड़ेगा तो चलिए काफी अच्छा हो जाता है एक चीज में आपको बताना चांगा कि बैंक जो है इंट् सब्सक्राइब करके नहीं लेती है बाकि जितने बैंक एकसी सो गया यहां पर जितने भी सो गया कर लिए चलिए चार्जी भी 64 वाला लेंगे सफायर बुलू कलर हमने यहाँ पर प्रचस करना है तो जस्ट हम यहाँ पर एड़ टू काट पर क्लिक करते हैं प्रोसिट टू चकाओ पर क्लिक कर लेंगे इसके बाद हमें यहाँ पर डिलेवरी ऑप्शन सेलेट करने का आएगा जो डेबिट काड का जैसे आप सेब करके रखेंगे तो आपका यहाँ पर काड़ दिख जाएगा ठीक है जैसे काड़ दिख जाएगा यहाँ पर एक आप्शन होता है पे इन फूल तो यहाँ पर आप्सन आ जागा छे मन्थ वाला जिसमें नो कोस्ट एमाइ लिखा है तो आपको वह प्लान को यहां पे चूज कर लिया अपना काड का जो सीबी बी नंबर होता यहां पर डाल दिया है एक चिछ को में ध्यान दीजेगे यहां पर डिटेल मेंशन कर दिया गया है कि यह माई जो बन रहा है जिसमें पर मन जो है है इंट्रेस्ट वह यहां पे कट हो जाएगा वह आपका में बता दूंगे कैसर प्रोसेस है तो यह हमने यहां पर CBB नंबर डाल दिया एकदम नॉर्माल से यहां पर चेक कर लिजे और यहां पर कंटिनीव पर क्लिक कर लेंगे तो यहां पूरा सम आ जाएगा यानि कि इस पेज में ही आपको पूरा किलियर हो जाएगा कैसे कैसे आपका सारा पैसा कट रहा है और किस तरीके से आपको यहां पर पैसा कटेगा सबसे पहले चलिए आपको बताते हैं यह आईटम जो था हमारा 1299 था 1299 का था उपर में हैं नो कोस्ट कर दिया मैं कि हम आपर देखे माइन ऐस00म फाइब हंड़ेड ऌिफ्वर रूपीज घंपर डिसकोंड कर दिया एमज्वन रेट्स कंट कर दिया बैंक आपसे लेगी ठीक है अच्छी बात डेंक क आपसे लेगी लेकिन ऐऊ तो sırथ एकर देंग हैं एमजोन ने इंट्रेस्ट को माइनस कर दिया इंस्टेंट और हमें पेमेंट करने को बोला 12,413 रुपया का जिसमें इंट्रेस्ट जो है 5,885 रुपया बैंक आप से लेगी और इसके बाद जो है आपको यहाँ पर 6 मंद का EMI यहाँ पर बन गया important EMI information यहाँ पर बोला है कि you will be charged interest of 585 बाइद बैंक क्लियर कट है बैंक आप से interest लेगी and as a no cost EMI offer this interest of 585 has already been deducted from the price of your order क्लियर बात होगी एकदम कि already उन्होंने रिड़क्ट कर दिया है instant यहाँ पर रिड़क्ट हो चुका है उसके बाद if you are paying by a credit card your card limit will be temporarily utilized for an amount of credit card का यह आपको ध्यान देने ज़रत नहीं है उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर यह भी बोल दिया है कि master card था हमारा 6 दूसरा टाइप का आया है मैं आपको clear कर देता हूं ताकि आपको आगे चले कोई दिक्कत ना हो यहाँ पर जो है आपको पूरा डीटेल दिया है STFC का इंटरफेस ने की कौन-कौन सा कैसा मन्त बन रहा है किता इंट्रेस्ट पड़ रहा है यहाँ पर बोला गया कि आपको registered mobile number डालना चलिए हम यहाँ पर डाल लेते हैं ओकी mobile डालने के बाद हमारे mobile mobile number में OTP यहाँ पर क्लिक करते हैं समिट पर करने के बाद देखते हैं नेक्स्ट हमें इंटरफेस देखने को मिलता है यहाँ पर verification क्या जा रहा है चलिए अच्छी बात है यहाँ पर verification होने के बाद यहाँ पर कुछ terms and condition को यहाँ पर accept करना होगा जिसमें यहाँ पर मेरा सबसे पहले डिटेल आ गया है बैंक का डिटेल आ गया है कुछ यहाँ पर terms and condition इसे हम लोग accept कर लेते हैं एक बार आप चाहो तो पढ़ सकते हो यहाँ पर वस वही है यह माई का यहाँ पर bank for any load related query kindly note that any refund initiate may take up to 48 hours ठीक है यहाँ पर बोला जा रहा congratulations हो चुका है just हम लोग यहाँ पर done पर क्लिक करते हैं done पर क्लिक करने के बाद हमारा order I think so यहाँ पर successful हो जाना चाहिए सो के हमारा payment तो यहाँ पर हो गया चलिए मैं आपको order section दिखाओ दोता हूँ your order section में जाने के बाद यहाँ पर हमारा देख सकते हमारा order यहाँ पर successful fully placed हो चुका है अगर मैं view order detail पर जाओंगा तिहाँ पर क्लिरली वहाँ पर सो हो जाएगा कि हमने यह जो है हमारे bank से यहाँ नहीं कटा है क्योंकि ऐसा बहुत सारे मैं ने वीडियो में देखा कि एक बार पूरा पैसा कट जाता है फिर जाकर के आपका amount को फिर दिया जाता है फिर जाकर के आपका EMI वगरा बनता है तो चलो मैं भी confusion में हूँ एक बार मैं अपना statement चेक कर लेता हूँ कि आखिरकर पैसा कटा तो कितना कटा और कैसे फिर सारा होगा management वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ सो कि अभी मैं bank क अपना statement चेक कर रहा हूँ एक चीज़ में पो यहाँ पर सर्फ्राइस किया है कि मेरा bank से अभी तक पैसा कटा ही नहींzę मेरा order भी यहाँ पे हो चुका है order आपके सामने में यहाँ पर दिखा दिया मेरे bank से पूरा statement में यहाँ पे check कर रहा हूँ अभी तक कोई पैसा यहाँ पे नहीं कटा है तो इससे क्या चीज़ लगता है मैं आपको बता दूगा देखे कोई भी अगर सही update आएगा या पैसा कटता है वीडियो डिस्रिप्शन में आपको दे दूगा कि कितने time के बाद पैसा कटा होगा instant में कोई भी ना तो down payment करने का पड़ा है या कोई भी मतलब एक रूपिया का अभी अभी तक कोई भी मेरे statement में चेक कर रहा हूँ कोई भी पैसा यहाँ पे नहीं कटा है तो इससे यह चीज़ क्लियर हो गया है कि एक ही साथ पैसा नहीं कटता है अगर बाइदवे कट करता है 15-20 मिट के बाद तो वीडियो डिस्विशन में आपको मैं update कर दूंगा कि कितने देर के बाद कटा था लेकिन अभी recent का situation में एक रूपया भी मेरे bank account से नहीं काटा गया है order successful हो गया है तो इससे यह चीज़ क्लियरली हो जाता है कि हर मंद के इंड में मेरे को 6 महिना तक जो है installment paid करना होगा और no cost EMI था इसलिए हमें stand discount भी Amazon ने दे दिया अपने EMI वाला और यहाँ पे हमारा order भी place हो गया और जितने रूपया का phone था वो इतने ही रूपया का phone मेरे को यहाँ पे मिल चुका है no cost EMI में तो बहुत ही अच्छी चीज है SDFC bank के साथ account खुलवा लो क्योंकि इस पे कोई भी processing fee नहीं लगता है ना ही no cost EMI पे 18% का GST लेगा interest bank साथी साथ मैंने आपको बता दिया SBI हो गया ICIC हो गया सभी लोग processing fee लेते हैं 18% का GST लेते हैं आपको यह सिस किलियरली बहुत को लोग नहीं बताएंगे फिर बाद में आप लोग बोलते हो कि no cost EMI हमने लिया लेकिन पैसा तो एक्स्ट्रा कटा तो वही चीज बात होता है 18% का GST लेता है और सभी bank लेकिन SDFC bank ऐसा है जिसने हमें यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लिया और instant कोई भी पैसा bank से कटा ही नहीं है मेरा पूरा 6 महीना म जब आरेत